बेबी तो डिलीवर हो गया है, लेकिन अब हमें जल्दी से इच्छा होती है कि वो गोल मटोल हो जाता, बड़ा चबी सा, जैसे फोटोज़ में, जैसे इंटरनेट पे और जैसे टीवी एड्स में बड़े क्यूट क्यूट बच्चे दिखाए जाते हैं, काश हमारा बेबी भी ऐसा होता। कल्पना और वास्तविकता बहुत अलग चीज़ें होती हैं। कई बार जो चीज़ें दिखाई देती हैं वो वैसी होती नहीं हैं। ऐसे में नवजात शिशु का वजन अगर बढ़ाना है तो आपका अप्रोच क्या होना चाहिए? क्या ये सही बात है कि बढ़ सकता है? कैसे बढ़ सकता है? क्योंकि बच्चा तो मोस्टली दूध लेता है। तो आइए, आज का वीडियो आपके लिए है। नमस्कार, आशा करती हूँ आप सभी हैप्पी हैं, खुश हैं, स्वस्थ हैं, मदरहुड को एंजॉय कर रहे हैं और न्यू बॉर्न बेबी के वेट से रिलेटेड ये वीडियो आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग और यूजफुल है। आइए आगे बढ़ते हैं। शिशु जब जन्म लेता है तो उसका जन्म के समय जो वजन होता है पाँच महीने में लगभग वो डबल हो जाना चाहिए। ये क्राइटेरिया है। हर हफ्ते के माइलस्टोन्स होते हैं। जन्म लेते ही शुरू के कुछ छः आठ दस दिन बच्चे का वेट लूज होता है, कम होता है, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि बच्चा जब गर्भ में होता है तो वो एक पानी की थैली में होता है। ऑब्वियसली थोड़ी मॉइस्चर, थोड़ी नमी स्किन में रहती है, धीरे धीरे वो जाती है और उसके बाद बच्चा नॉर्मली न्यूट्रिशन से, जो माँ का दूध है या फिर जो टॉप फीड आप दे रहे हैं, उससे पोषण लेता है और उसके वजन में बढ़ोतरी होती है। तो अगर आपका बच्चा ज़्यादा कमज़ोर है, वजन बढ़ाना चाहते हैं, तो सही अप्रोच क्या है? क्योंकि न्यू बॉर्न बेबी को आप तो फीड नहीं कर सकते, तो ऐसे में ब्रेस्ट मिल्क उसका एक मेन सोर्स है, क्योंकि एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीड होना चाहिए सिक्स मंथ तक। तो बेबी का वेट गेन कराने का ये एक बहुत अच्छा तरीका हो सकता है। आइए उस तरीके को सीखते हैं। तीन चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण हैं बच्चे के वजन से रिलेटेड, जिसमें अक्सर कमियां रहती हैं। पहली बार अगर माता-पिता बने हैं तो अनुभव नहीं होता है और गलतियां होती हैं। तो सबसे पहली चीज़ क्या है कि बच्चे की क्लॉथिंग, वजन से रिलेटेड है। ये सारी चीज़ें महत्वपूर्ण है, इसलिए चीज़ें आपको मैं बता रही हूँ कि बच्चे का अगर वज़न आपको बढ़ाना है तो इंश्योर करना होगा कि वो जन्म लेने के बाद बार-बार बीमार ना पड़े। अगर वो बार-बार बीमार पड़ेगा तो उसको ज़ुकाम होगा, तो वो फीड लेना कम कर देगा, प्लस उसका हीमोग्लोबिन का स्तर भी नीचे जाएगा, उसका एपेटाइट भी कम हो सकता है। तो ऐसे में आपको अपने से जितनी उस मौसम में आपको कपड़े की ज़रूरत है उससे एक लेयर एक्स्ट्रा बच्चे को पहनाएं। बच्चे को डायरेक्ट एक्सपोज ना करें सनलाइट में या बाहर के एटमॉस्फेयर में, क्योंकि बच्चा धीरे धीरे अडॉप्ट होगा। एक्सपोजर का ध्यान रखें, मालिश का ध्यान रखें, नहलाने का ध्यान रखें, हाइजीन अच्छा होना चाहिए ताकि बच्चा स्वस्थ रहे, उसको इन्फेक्शंस ना हो बार बार। तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि बच्चा बार बार बीमार नहीं पड़ना चाहिए, ज़ुकाम की वजह से, हाइजीन की वजह से या फिर कम सोने की वजह से। दूसरी महत्वपूर्ण बात कि बच्चे को फीड टाइम टाइम से दें। जैसे कि न्यू बॉर्न बेबी होता है, उसको पता नहीं होता है कि उसको कितना दूध पीना है, तो हर दो घंटे में बच्चा अगर सो भी गया है तो उसको उठाएं, जगाएं और उसको दूध पिलाएं, क्योंकि अगर आप टाइमली उसको फीड नहीं देंगे तो बच्चे के बॉडी में न्यूट्रिशन जाएगा कैसे। इसलिए न्यू बॉर्न बेबी को छः से दस हफ्ते तक आप जगा के ठीक से दूध पिलाएं। फीडिंग टाइमली होनी ही चाहिए। अब तीसरी बात है कि दोनों चीज़ें हम कर रहे हैं, टेक केयर भी कर रहे हैं, फीड भी टाइमली दे रहे हैं, तब भी वेट नहीं बढ़ रहा है, क्या करें?
तो ऐसे में अमृत जो ब्रेस्ट फीड है, माँ का दूध है, वो गुणवत्ता युक्त होना चाहिए। गुणवत्ता कैसे बढ़ेगी? सबसे पहले तो जो डॉक्टर ने मेडिकेशन दिया है न्यू बॉर्न मॉम को, वो स्किप नहीं करनी है। वो आपके ब्रेस्ट मिल्क की क्वालिटी को बढ़ाएगा, क्योंकि ब्रेस्ट मिल्क में कुछ ड्राई मटेरियल होता है, लैक्टोज होता है और प्रोटीन होता है, कुछ फैट होता है और वो बच्चे की भूख प्यास दोनों को तृप्त करता है। तो आपकी ब्रेस्ट मिल्क की गुणवत्ता अच्छी हो, इसके लिए आपको खाना अच्छे से खाना है। ब्रेस्ट मिल्क की गुणवत्ता कैसे अच्छे बने, क्या खाएं, इस पर हमारे प्रीवियस वीडियो हैं गुणवत्ता बढ़ाने वाले चीज़ें, डाइट, तरीके, तो आप उन्हें फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा सारी कैटेगरीज के फूड खाने हैं, दो सीज़न के फल खाने हैं, ओट्स खाना है, जीरे अजवाइन का पानी भी आप यूज़ कर सकते हैं, दलिया, दूध आपको बिल्कुल इस्तेमाल करना है, अनाज और दालें भी आपको इस्तेमाल करनी है, हरी सब्जियां भी आपको खानी है। सारे कैटेगरी का फूड खाना है, लेकिन मात्रा कम कम से स्टार्ट करें। डिलीवरी के बाद अपने डॉक्टर डाइटिशियन की सलाह से शुरू करें। तो ब्रेस्ट मिल्क की क्वालिटी अगर अच्छी होगी तो ऐसे में बच्चा सही तरीके से वेट गेन लेगा। ये एक फंडामेंटल प्रिंसिपल है, इससे हटके कोई भी चीज़ नहीं है। माँ अगर प्रोटीन अच्छा लेती है तो ब्रेस्ट मिल्क प्रोडक्शन अच्छा रहता है। आशा करती हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इसी तरह जुड़े रहें हमारे साथ। Thanks for watching.